राधे राधे दोस्तों, आज हम आपको सुनाएंगे एक गरीब ब्राह्मण और भविष्यवाणी करने वाले सर्प की कहानी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल Apni Sanskriti को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। एक गांव में एक ब्राह्मण रहता था। वह बहुत ही गरीब था। आसपास से भिक्षा मांगकर अपना और अपने परिवार का पेट पालता था। वह इतना गरीब था, कभी-कभी उसे भिक्षा पर ही गुजारा करना पड़ता था। कभी-कभी जब भिक्षा ज्यादा नहीं मिलती थी तो ब्राह्मण और उसके परिवार के दिन आधे पेट भूखा ही सोना पड़ता था। उसके दिन बड़े कठिनाई से गुजरने लगे। ब्राह्मण को लगने लगा था कि भिक्षा अब कम मिल रही है, जिससे उसके परिवार का गुजारा नहीं हो सकता। इसलिए उसने सोचा कि मुझे राजा के पास जाना चाहिए, क्योंकि जो उस देश का राजा था वह बहुत दयालु था। वह ब्राह्मणों की बड़ी मदद करता था। जो भी उसके पास मदद के लिए जाता था उसकी वह बहुत मदद करता था। ब्राह्मण ने अब यह विचार कर लिया कि वह राज दरबार में जाएगा और राजा से कुछ मदद लेकर आएगा। अब राज को जो ब्राह्मण था अगले दिन राज दरबार जाने के लिए सुबह जल्दी उठा और नहाया धोया, पूजा पाठ करी और चल दिया राज दरबार की तरफ। जात जब वह गांव से जा रहा था नगर की तरफ, तो चलते चलते उसे एक जंगल मिला। जंगल से जब वह ब्राह्मण गुजर रहा था तो उसे एक पेड़ के पास एक सांप दिखाई दिया। सांप को देखकर ब्राह्मण थोड़ा घबराया, परंतु सांप ब्राह्मण को प्रणाम करके बोला कि ब्राह्मण महाराज, आज सुबह सुबह कहाँ जाने के लिए निकले हो? जब ब्राह्मण ने सांप को बोलते हुए देखा तो उसे थोड़ी हिम्मत बंधी कि यह उसे डसेगा नहीं। तब ब्राह्मण ने अपनी समस्या सांप को बताई कि मैं बहुत गरीब हूँ और राजा से सहायता लेने के लिए जा रहा हूँ। सांप ने कहा, मुझे पता है आपकी समस्या क्या है, क्या समस्या लेकर आप राजा के पास जा रहे हो। तुम्हारे घर में इस समय बहुत गरीबी छाई हुई है, इसलिए राजा से मदद लेने जा रहे हो। ब्राह्मण ने कहा, सांप, आप तो सर्प देवता सब जानते हो। सर्प ने कहा कि हाँ ब्राह्मण, मैं एक जादुई सांप हूँ और भविष्यवाणी कर सकता हूँ, क्योंकि मुझे आने वाले समय का ज्ञान है कि आगे क्या होने वाला है। ब्राह्मण ने कहा कि जय हो सर्प देवता महाराज, आप कैसी भविष्यवाणी करते हैं? सर्प ने कहा कि हे ब्राह्मण देवता महाराज, से तुम्हें एक भविष्यवाणी सुनाता हूँ, तुम जो महाराज को जाकर बता देना, लेकिन मेरी एक शर्त है।
जो धन तुम्हें राजा देगा, उसका आधा धन तुम मुझे दोगे। ब्राह्मण ने सर्प देवता की शर्त मान ली। राजा सांप ने कहा कि राजा से कहना कि इस साल बहुत बड़ा, बहुत भारी अकाल पड़ेगा। प्रजा को बचाने के लिए जो भी उपाय करना है कर लेना। ब्राह्मण ने सर्प को धन्यवाद दिया और चल दिया राज दरबार की तरफ़। जब वह ब्राह्मण राज दरबार में पहुँचा तो अगले दिन जब राज दरबार लगा तो ब्राह्मण को बड़े आदर सत्कार के साथ राजा ने आसन दिया और उसकी बहुत ही सेवा की। तब राजा ने ब्राह्मण से कहा कि कहो ब्राह्मण देवता, आप क्या भविष्यवाणी बताना चाहते हो? राजा ने कहा कि महाराज, राज दरबार में बुलाकर आपने मुझे बहुत ही मान सम्मान दिया है, इसलिए मैं बहुत गरीब हूँ, मेरे परिवार का गुजारा बड़ी मुश्किल से चलता है। इसलिए मुझे एक भविष्यवाणी का आभास हुआ है और वही मैं आपको बताने आ गया हूँ। क्योंकि अगर राजा को भविष्यवाणी पता होगी तो वह संकट से अपनी प्रजा को उभार लेगा। तब वह कहने लगा कि महाराज, मैंने भविष्यवाणी सुनी है कि कुछ दिनों बाद हमारे राज्य में बहुत बड़ा अकाल पड़ेगा, जिससे जनता त्राही त्राही कर उठेगी। इसलिए आप यदि चाहो तो पहले से ही अकाल से बचने का इंतज़ाम कर सकते हो। राजा ने ब्राह्मण से बहुत प्रसन्न हुए और ब्राह्मण को बहुत सा धन देकर विदा किया। वापस लौटते हुए ब्राह्मण तब उसी जंगल से निकलने लगा तो सोचने लगा, यदि सांप को आधा धन दिया तो धन तो जल्दी समाप्त हो जाएगा। इसलिए ब्राह्मण ने रास्ता बदलकर दूसरे रास्ते से अपने गाँव चला गया। भविष्यवाणी के अनुसार कुछ समय बाद बहुत बड़ा अकाल पड़ा, लेकिन राजा ने पहले से जानकारी होने से सारे इंतज़ाम कर लिए थे, इसलिए राजा को कोई समस्या नहीं हुई। एक साल बीता, दो साल बीते, ब्राह्मण का धन अब धीरे धीरे खत्म हो गया। ब्राह्मण ने फिर से राजा से मदद मांगने के लिए जो है, उसने जो निश्चय किया कि वह फिर से राजा से मदद मांगेगा। वह फिर सुबह जल्दी उठा, अपना नहाया धोया, भगवान भजन किया और चल दिया उसी जंगल के रास्ते। फिर उसी रास्ते में उसे वह फिर वही सांप मिला। उसने सांप ने फिर पंडित से अभिवादन किया, उसको नमस्कार किया और सांप ने ब्राह्मण से कहा, आधा धन देने की शर्त पर मैं तुम्हें फिर से भविष्यवाणी एक बता सकता हूँ। तुम मेरी भविष्यवाणी राजा को बता देना और जो भी धन मिले वो मेरे को आधा दे देना। ब्राह्मण ने उसकी बात मान ली कि ठीक है, तुम मुझे भविष्यवाणी बताओ, जो धन दूँगा राजा देगा, उसमें से आधा धन मैं तुम्हें दे दूँगा।
तब वह सर्प कहने लगा कि इस साल बहुत ही भयंकर युद्ध होगा, इसलिए जो भी तैयारी करनी है वह राजा कर ले। आधा धन देने का वादा कर कर वह ब्राह्मण सांप से वादा करके वहां से चला गया। ब्राह्मण जब राज दरबार में पहुंचा तो राजा ने ब्राह्मण का बहुत सम्मान किया, साथ ही ब्राह्मण के स्वागत सत्कार में कोई कमी नहीं छोड़ी। अगली सुबह जब राज दरबार लगा तो ब्राह्मण को बहुत ही आदर और सम्मान के साथ आसन दिया गया और उससे बोले कि ब्राह्मण देवता बताओ, अब आप क्या भविष्यवाणी लेकर आए हो? ब्राह्मण ने कहा, राजा से कहा, महाराज इस साल आपके यहाँ राज्य में एक बहुत ही भयंकर युद्ध होगा। पड़ोसी राज्य तुम तुम्हारे राज्य पर आक्रमण करने वाला है। आपको जो भी तैयारी करनी है अभी से कर लो। इस बार राजा ने ब्राह्मण को पहले से अधिक धन देकर विदा किया। अब ब्राह्मण बड़ा खुशी खुशी अपने घर की तरफ चल दिया। अब रास्ते में फिर ब्राह्मण को वही सर्प मिलने वाला था, वही जंगल आ गया। तो ब्राह्मण ने सोचा, यदि सांप को सांप मिला तो आधा धन ले लेगा, इतने सारे धन का आधा मैं उसे क्यों दूं? क्यों ना मैं सांप को लाठी से मार दूं। हाथ में लाठी लिए ब्राह्मण जब सांप के पास पहुंचा तो सर्प देवता खतरा भांप गए और बिल में जाने लगा। ब्राह्मण ने सांप के पीछे से लाठी से वार कर दिया, जिससे सांप की पूंछ कट गई, लेकिन सांप जीवित बच गया। सांप की भविष्यवाणी के अनुसार जीवित बच गया। सांप की भविष्यवाणी के अनुसार इस साल राजा के राज्य पर पड़ोसी राज्य ने जो है चढ़ाई कर दी और भयंकर युद्ध हुआ। लेकिन पहले से जानकारी होने के कारण राजा इस बार भी युद्ध अब राजा को जो जानकारी थी तो इस कारण राजा युद्ध जीत गया और ब्राह्मण का जो धन था वह धीरे धीरे खत्म होने लगा। धन दो तीन साल चलने के बाद फिर खत्म हो गया। उसके सामने फिर फांका पड़ गया। उसके घर में फिर संकट शुरू हो गया। उसकी रोजी रोटी और भूखों मरने की नौबत आ गई। वह फिर से भिक्षा मांगने पर मजबूर हो गया। अब जो पूजा ब्राह्मण था उसने एक बार फिर राजा के पास जाने का निश्चय किया। वह फिर सवेरी जल्दी उठा, नहाया धोया और पूजा पाठ किया और सुबह ही राज दरबार के लिए निकल दिया। अब वह ही जंगल जो रास्ते में पड़ता था, जब ब्राह्मण जंगल में पहुंचा तो सांप सामने खड़ा हुआ मिला। ब्राह्मण सांप से नजर छुपाकर जाने लगा तो सर्प देवता ने कहा कि ब्राह्मण देवता महाराज, इस बार मिलकर नहीं जाओगे? ब्राह्मण कुछ ना बोल सका और नजरें नीची करके खड़ा रहा। सर्प देवता ने कहा कि ब्राह्मण देवता, इस बार मैं तुम्हें एक भविष्यवाणी बताता हूँ।
राजा से कहना, इस बार राज्य में धर्म की स्थापना होगी, सब अच्छे कर्म होंगे, राजा और प्रजा सब सुख से रहेंगे। ध्यान रखना, जो भी धन तुम्हें मिले उसका आधा मुझे ज़रूर देना। ब्राह्मण ने फिर आधा धन देने का वचन दिया और राज दरबार की तरफ़ चल दिया। चलते चलते ब्राह्मण राजा के दरबार में पहुँच गया। राज दरबार में पहुँचने पर ब्राह्मण का बहुत ही ज़्यादा स्वागत किया गया। राजा ने पिछली दो भविष्यवाणियों, वाणियाँ करने के लिए ब्राह्मण को बहुत धन्यवाद दिया और आने के समय के बारे में भी पूछा कि अब आने वाला समय कैसा है, उसके बारे में भी आप भविष्यवाणी कीजिए। सुबह जब दरबार लगा तो ब्राह्मण को फिर राजा ने आसन दिया और उसका बहुत आदर सत्कार किया। तो राजा से, जो राजा ने ब्राह्मण से उसकी भविष्यवाणी करने के लिए बोला, तब ब्राह्मण ने कहा कि राजा साहब, इस साल प्रजा सुख और चैन की ज़िंदगी बिताएगी, सब लोग अच्छा सोचेंगे, अच्छा काम करेंगे। राजा ने अब ब्राह्मण को बहुत सारा धन देकर विदा किया। गाँव वापस लौटते हुए ब्राह्मण ने सोचा, जब राजा ने थोड़ा धन दिया तो वह भी एक साल में समाप्त हो गया, जब ज़्यादा धन दिया तो वो भी दो तीन साल में समाप्त हो गया। सांप से मैंने गद्दारी भी की और इस उस सांप के कारण ही मुझे ये धन प्राप्त हुआ है। अब जो ब्राह्मण अपने मन में ही जो ग्लानि महसूस कर रहा था, वह इस बार सांप से गद्दारी करने के कारण अपने आप ही उसे शर्मिंदगी महसूस हो रही थी। उसने कहा कि राजा ने अब की बार मुझे जो धन दिया है, मैं सांप के पास पहुंचकर उसका हिसाब कर दूँगा। सांप के पहुंच पहुंचकर उसके पिछले दो बार का धन भी उसे दे दूँगा। सारा धन सांप के पास रख दूँगा, सांप से तीनों बार का धन लेने के लिए कह दूँगा। जब ब्राह्मण सर्प देवता के पास पहुँचे तो सर्प देवता से कहने लगे कि हे सर्प देवता, आप अपना तीनों बार का हिस्सा ले लीजिए। इस पर सर्प देवता बाहर आए और ब्राह्मण से कहने लगे, ब्राह्मण देवता, जब महाराज के यहाँ अकाल पड़ा था तो तुम रास्ता बदल कर निकल गए। जब युद्ध हुआ तो तुमने मेरी पूंछ काट दी, जिससे मेरा मेरी बरादरी में बहुत मज़ाक उड़ाया गया। और अब जब राज्य में धर्म की स्थापना हो गई है, मैंने भविष्यवाणी की थी कि लोग अच्छे काम करेंगे, तुम भी धर्म के रास्ते पर आ गए। हम जंगली जानवरों को धन की क्या ज़रूरत है, यह सारा धन तुम ले जाओ, खुशी से जीवन बिताओ और किसी के साथ कभी धोखा मत करो। सांप को धन्यवाद देकर ब्राह्मण अपने गाँव आ गया और उसने फिर प्रण कर लिया कि वह कभी भी किसी के साथ धोखा नहीं करेगा। लालच इंसान को भटका देती है, कभी भी लालच में धोखाधड़ी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि जो ब्राह्मण था वह दिल का बड़ा भोला भाला था।
लेकिन गरीबी उसके पास इतनी थी, इतनी गरीबी उसने देखी थी कि वह भूखा मरता था। आधे पेट खाकर अपनी भूख तो सहन हो जाती थी, लेकिन अपने बच्चों को भूखा देखकर वह बिलख जाता था। इसलिए उसके मन में भी थोड़ा लालच आ गया। लेकिन धर्म की स्थापना ने उसकी बुद्धि खोल दी। जब धर्म पास होगा तो हम कोई भी गलत कार्य करने से पहले दस बार सोचेंगे। इसलिए दोस्तों, कभी भी अपने धर्म का साथ नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि जब भी हम कोई गलत कार्य करते हैं तो हमारे अंदर अंदर से आवाज जरूर आती है कि वह गलत है, लेकिन हम लोग अपनी उस लालच के में इतने अंधे हो जाते हैं कि हम उसको नहीं सुनते हैं। लेकिन ब्राह्मण को अपनी गलती का एहसास हुआ और उसने अपनी गलती को सुधार लिया। दोस्तों, अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। राधे राधे।